हेलो शुडेंट्स, वेलकम टू माई नर्चर, मैं हूँ कृष्णा, कैसे हैं सब लोग, मस, बढ़िया, तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग रिजिक फार्मेशी का चेप्टर no.3 का, लैक्चर no.5, जहां आज हम लोग समझेंगे कुछ दॉक्मेंटेशन के बारे में और ये डॉकमेंटेशन इस्पेस्विली परचेस और इंवेंट्री के दौरान स्तुमाल होते हैं Inventory क्या होती है हमको सारी बात समझ में आ चुकी है Purchase हम सब को पता खरिदारी जो होती है उसमें basic basic चीज़ें पता ही है फोर सा आज और detail में और scientific क्या क्या document इस्तमाल होते है Basic पता होंगे कुछ आज उसको scientifically सारे documents के हम लोग याज जिकर कर लेंगे जो किसी purchasing department में इस्तमाल होते है तो अगर हम बात करें तो लोगों क्या कह रहा है यहाँ पर यह Documents used in the purchasing office यहाँ पर हम लोग इसकी बात करने वाले हैं वो सारे documents जो purchasing office में इस्तमाल होते हैं These are the documents that procurement office procurement office procurement ऐसा office जो पाने का काम करता है क्या पाने का ड्रक्स को पाने का काम करता है वोड ओफन यूज वेंट पर्चेजिंग गूड्स और सर्विसेस फ्रॉम एक्टरन सप्राइर सप्राइर क्या रहा है These are documents These are the documents that डवल आगे हैं पर documents that यह वो document होते हैं जो procurement office वोड ओफन अक्सर इस्तमाल किये जात करता है पर्चेजिंग गूड्स और सर्विस फ्रॉम दा एक्टरन सप्लाइर तो सिंपल भास हम इसको समझें बहार के किसी supplier से जब कोई चीज खरीदी जाती है तब इन documents का इस्तमाल होता है तो ठीक है ना बात समझ में आगी तो हम बात करते हैं purchase document का कि purchase documents में कौन-कौन से document इस्तमाल होते हैं तो यहां पर मैंने एक चीज़ मैंशन करी है for internal use internal use का मतलब है कि office के अंदर यांदर इस्तमाल होगा वो सारे document फिर मैं बात करूंगा for external use ऐसे document जो office के बाहर की purpose से इस्तमाल होंगे ठीक है ना तो सबसे पहला होता है index of supplier याने की अच्छा यहां में किसकी बात कर रहा हूँ एकदम सुरुआज से सुरुआज से जब आप किसी सुरुआज करते हैं तो क्या करेंगो उसके लिए एक index of supplier तयार करते है index मतलब एक supplier की list तयार करते है it is a list of names of approved suppliers approved suppliers जिनको भाई दवाईया हर को नहीं बेच सकता ना license होता है approved suppliers arrange alphabetically alphabetically हम arrange कर लेते हैं ABCD के according with address, telephone number, description of goods कौन किस चीज में deal करता है किस तरगे दवाईयों में deal करता है from them terms and conditions of sale unit price क्या है goods की it is prepared and stored on computer by the purchasing office अब इतना लंबा बाते basic से आ गई यानि कि हम simple सी बाते करे index of supplier क्या है एक लाइन लिख दो list of suppliers होती है या list of approved suppliers होती है ठीकर ना approved मतलब जिनको मानता मिली हुई है उनका name, address, telephone number, description कौनकों से goods बेशते हैं वो सारी बाते यहां पर लिख हुई रहती है आगे आते हैं क्या होता है इसका में समझते हैं अभी पहले यह एक ऐसा document है जो वहां का staff member ही तयार करेगा department का और authorize किया जाता है उस head of department के द्वारा and send to the store clerk और store clerk के पास भेदी रहता है requesting item for use by the staff member भाई वहां का जो खुद का staff है वो भी तो कुछ चीज़े इस्तमाल करें और बाईयां में इस्तमाल करने में हो सकती है कोई हम यह पर hospital फार्मरी से पढ़ रहे हैं तो जो महां के staff कि दवायां में इस्तमाल होती है ठीक है कुछ regular दवायां होती है जो उन भी के सुरू मंगा ले जाती है तो उसकी request हो सकती है यह या कुछ और item की request हो सकती है the original is sent to the store clerk जो असली वाला बना के तयार की जाती है वो store clerk को भेज दी जाती है as authority for the item issued and to monitor the rate of use of the item है ना जो original होता है वो store clerk को भेज दी जाता है क्योंकि वो authority है और वो check करता है कि किस रफतार से दवाईयां इस्तमाल हो रही है ऐसे दोने की staff में स्यूज कर रहे है while the carbon copy is filed by the hod as a record of the item filed मतलब file में रख ली जाती है hod के दोवारा as a record purpose के लिए received from stores the rate of use will indicate when to purchase the new stock ठीक है और यहां से एक हमें idea मिलता रहा था कि staff के लोगों के लिए हमें एक नया stock कब लेना है तो जो department requisition है ये कही ना कही एक तरह से क्या हो गया item used by the department ठीक है जो department के members हैं उनके लिए हैना यहां पे दवाईया है अगर दूसरा किसी हम चीज़ों चले जाए मान लोग को जी normal office है तो department pen, pencil, eraser, paper से लिए इस्तमाल करता है तो वो office में इस्तमाल होने वाले चीज़े होती है वो क्या होगा department requisition होता है अब purchase requisition आ गया क्या आ गया purchase requisition यानि कि यहां पर अब क्या चीज़ हमें purchase करने यह department के लिए थी यह वो चीज़े हैं जो बाद में sale कर दी जाएंगी it is prepared by either the head of department hod के दुवारा within the firm और the store clerk है ना किसके दुवारा किया जाएगा hod के दुवारा firm के अंदर और the store clerk जो clerk का store होता है store का clerk होता है उसके दौरा तियार किया जाता है and send to the purchasing office और purchasing office में भेज दे जाता है इस document को requesting goods जिसमें request होता है उन समान के लिए to be purchased when they are not in the stock जब वो stock में खतम हो जाते हैं ठीक है उनके खईदने के लिए यहां तक लिके छोड़ सकते हो या when a new item is required या किसी नए item में जब ज़रुर्द होती है तो उस time पे भी purchase requisition तयार करके भीजा जाता है the original is sent to the purchasing office जो असली एक document होता original वो purchasing office में भीजा जाता है so it can order the item जिसे कि item पो order किया जा सके and the carbon copy is filed by the hod carbon copy को क्या करेगा hod file करके अपने पास रख लेगा और store clerk अपने पास रख लेगा as a record के तोर पे of item requested from the purchasing office इसकी कौन कौन से item request किये गए है बास समझ मा रही है तो थोड़ा सा difference रहेगा index of supplier हो गए departmental requisition हो गई department के द्वारा department के लिए purchase requisition ठीक है ये request की जा रही जो हमारे stock में चीज़े खतम हो गई है then purchase order अब एक order तयार कर दे जाएगा अब purchase order is prepared by a letter एक letter as a letter letter के तोर पर त्यार के आता है और on a printed form by the buyer buyer के द्वारा जिसको खरिदना है वो purchase order त्यार करता है और भेज देता है supplier के पास requesting goods to be purchased की ये समान हमें खरिदना है तो simple purchase order क्या हो गया मैंने एक list बना दी और ये सारा समान हमें चाहिए भेज दो आ गया आता है distribution of purchase order फिर उस purchase order क्या कर दिया था distribute कर दिया आता है clerk के पास हर जगे जहाँ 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 पर उसकी file लगनी होती copy लगनी होती है distribute कर दिया आता है goods received note उसके बाद समान वहाँ से आएगा कहां से supplier की तरफ से वो goods received note good received note received मतलब पा लिया गया इस prepared by the store clerk बैज जो store clerk होगा उसने देखा हाँ सारा समान आ गया वो sign करेगा एक note बना देगा कि हाँ समान प्राप्त कर लिया गया है to report the arrival of the good जिससे कि उसको फिर भेज देगा पूरे office में कि हाँ ये समान प्राप्त कर लिया गया है तो वो information पहुंच जाती है now distribution of goods received note अब जो क्या होगा जो good received note है उसको distribute कर दिया गया गया है ठीक है goods received note एक note है जो कि store clerk ने बनाया है फिर उसको क्या कर दिया गया था distribute कर दिया गया था पर्चेस डॉक्वेंट फॉर external यूज एक्स्टर्न यूज एक्स्टर्न यूज से क्यों कहा है मैंने यहां पर external यूज का मतलब यह कि office के अंदर ही इस्तमाल होती है बनते office के अंदर ही लेकिन सहाथ से बास समझ में आगा request for information यहां पर तुम किसी को भेज रहे हो information भाई बताओ तुम्हारे पास क्या क्या माल है किस rate में दोगे भेजो भेजो information भेजो तो तुमने यह document किसी को भेजा इसी ने मैंने यहां लिखा है for external use जिससे की सारे document तुम्हारे दिमाग में clear cut set हो जाए तो request for information and RFI request for information नहीं जो formal process एक official process formal process होती है for gathering information from potential supplier potential मतलब जो लोग supply कर सकते हैं है ना ऐसा थो ना कि किसी को भी दो वो फिर कहीं और भटक रहा है जिसके पास वाकई माल है potential supplier of goods और service RFIs are intended to be written by customers and sent to the potential supplier ठीक है यह return किया जाता है लिखा जाता है customers के दौरा customer मतलब एक तरह से जो हम खरी देंगे और supplier को भीजा जाता है ठीक है तो RFI क्या है request for information यहाँ पर full form बड़े काम की चीज़ रहेगी request for information ठीक है ना कि information के लिए कि है ना हम लोग कहीं पर याद कहीं पर हम लोग फोन से बात कर लेते हैं लेकि जब बहुत बड़े level बात चलती है तो पूरा एक भीजा जाता है परफॉर्मा कि भीजा बताओ यह सब चीजा हमें मंगवानी है अब बताओ इसका क्या रहेगा सीन ठीक है ना सारे items वगरा की list मंगाई जाती कि आप क्या क्या देते हो कैसे कैसे देते हो ना request for proposal RFP a request for proposal is an open request for bids to complete a new project proposed by the company or other organization that issues it ठीक है तो कह रहा है request for proposal is an open request for bid एक open request होती एक तरह से निलामी के लिए open कि हाँ आओ भाई सब लोग बुरी लगाओ है ना request for proposal उसको ही बोला उसको भाई सब बताओ हमको यह माल चाहिए बताओ कितने गृत्ते में दोगे तो एक open request बीट बुरी लगाने के लिए तो complete new project new project का मतलब है जो माल आप खईदने वाले हो by the company और other organization that जो कि इसको issue कर रहा है ठीक है जो इसको issue कर रहा है इस proposal को जो issue कर रहा है it is mean to open up competition and to encourage a variety of alternative proposal that might be considered by the project planner ठीक है तो यहाँ पर सीदी सी बात है कि हम क्या चाहता है कि competition खुला रहे जब चार लोगों से बोली आएंगी तो सब लोग कम रेट पर लगाना चाहिए कि माल हमारा बिग जाए हैना तो competition रहेगा है कि यहाँ पर आगे आते है request for quotation proposal आ गया भाई कौन कौन आ रहा है अब quotation request for quotation is a business process in which a company or public entity request a quote from supplier for the purchase of specific product or service तो यह simple क्या quotation में यह बात हम पहले भी कर चुके है quotation में क्या होता है कि आप भाईया बताओ ठीक है अब proposal आ गया कि कौन को हमको माल देगा हम अम हम सबने का हम देंगे हम देंगे हम देंगे अब भाईया quotation दो सब लोग अपनी अपनी तो माल एक कोई एक लाग में दे रहा ह कोई 90,000 में दे रहा हो ही माल को है ना तो request for quotation आ गया now invitation for bid and IFB differed from a request for proposal ठीक है invitation for bid एक तरह से देखा जाए हम पर यह है proposal यह कही ना कहीं एक जैसे लगेंगे कि कौन को हमें माल देरा बता हुई है proposal ठीक है अब यह invitation for बोली लगाने के लिए invitation एक तरह से इसके अगर भासा है यह हम लोग कि बोली लगाने के लिए क्या चाहिए invitation दिया जा रहा कि आओ बोली लगाओ ठीक है तो क्या रहा है IFB differ from request for proposal in debt the objective is to obtain contractors proposals concerning the cost to complete the project with less emphasis on the bidders introducing its own idea यहाँ पर main चीज़ है तो क्या कह रहा है IFB differ है किससे request for proposal से किस तरीके से in debt the objective is to obtain contractor's proposal concerning the cost to complete the project with less emphasis invitation to bid में क्या है आप केवल cost बताइए बाकि हम देख लेंगे लेकिन proposal में क्या रहता है देखो क्या बोल रहा है less emphasis on the bidder introducing its own idea परपोजल में क्या रहता है जो परपोस करने वाला है जो बोल रहा है वो अपना idea भी दे सकता है साथ साथ में कि भाई ऐसे ऐसे करो ऐसे करो लेकिन नहीं इंविटेशन तो बीड में केवल आप बोली लगाएंगे उसके लाब आप कुछ नहीं कर सकता है तो पहुत बारीक सा डिफरेंस है बादवागी देखाया है तो एक तरह से सीम है ठीक है फॉर हाव टू कम्प्लीट अ प्रोजेक्ट और पर्फॉर्म दा सर्विस है न उसमें पॉर्पोजल में वो बतायागा कि हम ऐसे से करेंगे यह करेंगे आप ऐसा करेंगे तो ऐसा कर सकते हैं यह वो करके इंविटेशन बीड में कुछ नहीं तुम बोली बताओ ठीक है यह थोड़ा से डिफरेंस आता है नाउ रुक्वेश्ट फॉर बिड रुक्वेश्ट फॉर बिड मींस एन ओफर मेड इन रिस्पॉंस टूर सोलिटेशन तू पर्फॉर्म अ कॉन्ट्रेक्ट फॉर सर्विस ठीक है रुक्वेश्ट फॉर बिड क्या हो गया मीज एन ओफर एक ओफर है मेड इन रिस्पॉंस टूर सोलिटेशन टू पर्फॉर्म अ कॉन्ट्रेक्ट फॉर सर्विस ठीक है ना तो रुक्वेश्ट फॉर बिड देखो यहां पर कुछ चीज ना तुम लोगों क्या लग करना की रुक्वेश्ट फॉर बिड इनुटेशन फॉर बिड ठीक है और ठीक है रुक्वेश्ट फॉर बिड आ गया इनुटेशन फॉर बिड आ गया ठीक तो इसमें थोड़ा सा यह इनुटेशन है यह रुक्वेश्ट है तो देखो यहां पर क्या है चीज में कन्फ्यू करने है रुक्वेस्ट में आप कुछ काम करने के लिए ठीक है ना तो रुक्वेस्ट फॉर बीड्वींज एन ओफर मेड इन रिस्पॉंस तुआ सॉलिसीटेशन सॉलिसीटेशन मतलब एक तरह से जो आपने अन्रोध किया है आपने प्रात्ना किया है टू पर्फॉर्म सुलिस, पर्फॉर्म आपने के त्यार हो आथा है चुल पर्फॉर्म हितug परफॉर्म करना प्राइब इस्पाइब प्राइस तो यहाँ पर एक डॉक्वेंट बन तरत्यार हो आथा जिसको हम क्या कहत कीता यह है रिफ्वेस्ट फॉपर बिड्श के बनके त्यार होगा है कि हाँ यह आपने प्रात्ना करी थी और यह कॉंट्रेक्ट बनके त्यार होगा है कि हम यह माल की सप्लाई आपको करेंगे अब पर्चेस ओडर अब पर्चेस ओडर रिजए है भेजो अभ यह अब यह माल तरह होगा है अब हमको माल यह यह उपर वाले कुछ तहेए ध्यादा इंप्रोंट थे थी ज्यादा इंप्रोपोज тяжलिव क्या है Seller proposal is a formal response from seller to a request for proposal or other procurement document एक तरह का Seller की तरफ से जो बेचता है उसकी तरफ से एक formal response होता है formal मतलब एक return में document रहेगा जो Seller की company या firm की तरफ से जाता है जो procurement document आया था कि हाँ किसी को यह सब चाहिए उसके response में दिया जाता है जिसमे specifying the price, commercial terms of sales की किस condition में वो समान बेच रहेगा and technical specification or capabilities the seller will do for the requesting organization ठीक है and technical and specifications ठीक है यहाँ पर आते हैं फिर से commercial terms जिसमें वो क्या क्या स्पैसिफाय करता है price, commercial terms of sale, technical specification की technically क्या क्या चीज़ सपोर्ट कर सकता है capabilities the seller will do, वो सारी capability जो seller करेगा for the requesting organization ठीक है न जिस organization ने request किया है if accepted अगर वो accept करता है यह सब चीज़ें would bind the seller to perform the resulting agreement और अगर वो चीज़ें से बंद जाते हैं फिर वो seller वो सारे काम करेगा उस agreement के तहट within the project management जब तो को project चलता रहेगा एक तरह से उसके तहट यह सारे काम यह करता है तो एक तरह का seller proposal रहता है ठीक है न कि मैं यह सारी चीज़ें करके आपको दूंगा तो यह एक seller proposal होता है ठीक है कि मैं यह सारी facility आपको extra दे सकता हूँ दूसरे के मुकाबले तो यहाँ पर कुछ कुछ नहीं है कुछ खास-खास terms है एक-एक line में समझ लेना है इनको और simple भासा में ठीक है ना जिन लोगो सब्सक्राइब करेंगे तो टाइप करेंगे तो हिंदी आ जाएगा तो कोशिस को रहे एक line में जैसे कि छोटा सब्सक्राइब मुदान देता हूं मालो request for quotation request for quotation is a business process in which company or public entity request a quote from supplier इसको simple कर लो ठीक है यहाँ पर लिखो कि यहाँ पर जो supplier होते हैं वो अपना quote send करते हैं ठीक है किसी product का क्या लिख दो यहाँ पर in this form the supplier send its quote send its quotation भासा simple कर लोगे ठीक है ना मतलब समझ में आ गया है तो भासा को simple कर लोगे मैंने exact definitions होती है technical definition वो लिखी हुई है कि लिए रहे बाते हैं तो हिंदी में समझते चलो भासा को simple करते चलो हमारा मुद्दा वहाँ पर exact लिखना नहीं है हमारा मुद्दा केवल यह है कि इसका मतलब क्या है हम कुछ ऐसा लिखें कि टीचर समझ जाए कि हाँ इसका मतलब यह है और बच्चे को पता है नंबर उसी चीज के मिलते हैं कि बच्चे को चीजें पता है आपने यही लेंगविज लिखिए इस चीज का नंबर नहीं मिलेगा ठीक है तो बिलकूर रटने की कोशिश ना करें समझ करके अपनी भासा में लिखने की कोशिश करें जिसको जिसके लिए मैं हमेशा फोर्स करता हूँ झालियों कि नेच्ट आते हमारे पास इन्वेनटरी डॉकुमेंट अब हमारे पास स्टॉक रखा हुग है श्टॉक है इस टॉक हुए अब हम उसके बारें बात करेंगी यह सारव पर्टेशू का खेल हो गया अपना न इस टॉक हो जायेगा तो हम इस टॉक रिक्वेस्ट क यह उसका वेयर हाउस है इस होस्पिटल का एक बड़ा वेयर हाउस है तो स्टॉ EK खतम हजए कहा तो पहले वह वहाउस से लेगा करिदना नहीं जाएगा पेहन बड़े गोधा यह बड़े गोधाम माल कहत倒 होगा यह बड़ा गोधाम किसी बड़े सप्लाइर सऽे लेगा यहां पर शेल्ट होगी यहां लिखा पड़े होती है किलिए लोगी बात थीक है तो यह है इस है इसटो प्राइल साइर साइब हेचान पोर्म इस धे एक इनवीं dal ग्रीजिक है यह can be used by organization जो जिसकों की organization के जवारा इस्तिमाल किया आता है to request and restock items जिसमें वो request करता है कि items को restock किया जाए खतम हो रहा है in an organization किसी organization में simple सी बात तो stock request क्या हो गया एक ऐसा form है it is a kind of form in which to restock the items in which the request for restocking the items is done वो किया जाता है this form is designed to help employees within an organization or business to request for a specific product or item यहाँ पर वो केवल request करते कि हमारे पास यह item खतम हो गया है भेज़ देगा आगे वो अब आगे वाले नहीं होगा गोदाम से उठाएंगे नहीं होगा तो खरीदेंगे वो आगे की बात रह गई यह बात समझ में आ रही है यहां से केवल इनों क्या भेज दिया माल खतम फिनिश हमको माल दो आगे पॉंच गया अब आगे वाले खरीदते हैं यह अपना गोदाम से उठा के देते हो बात की बात है बात समझ में आई तो इस टॉक रिक्विजिशन अलग है पर्चेस रिक वह पहले उठाए जाएंगे फ़र डिलेवरी एंड रिलीज फ्रॉम दा रिजर्व स्टेटर्स और यहां पर रिजर्व ता वहां से रिलीज कर दी जाएंगे इस परफॉर्ण बाई क्रेटिंग पिक टिकट रिपोर्ट ठीक है एक रिपोर्ट बनती है जिससे हम लोग क्य वहांसा आइटम है और किस बिन नंबर में कहां पर रखा हुए है और गुप जिसको बॉपक पिकब किया गया तो वह उसको भी चड़ा दिता है वहां पर जाके ठीक है ना तो यहां पर जो पिक टिकट पूर्ट रिपोर्ट रहे है उसमें रिफ्स टॉक का नंबर की कौन स to the buyer from the warehouse ठीक है तो stock issue confirmation की issue कर दिया गया है it यह confirm करता है to the system that earlier reserved and released item ठीक है जो पहले से reserved था और जिसको अब release कर दिया गया है have been issued वो issue किया जाज़े को है to the buyer खाइदने वाले को यहां पर खाइदार कौन है यहाले store है from the warehouse warehouse से क्लियर है बाते है ठीक है over the counter कई बार ऐसा भी होता है it directly issue good from the inventory to the requester वो directly हुआ क्या इतनी emergency थी माल यहां पर नहीं था अब इतना समय नहीं था कि यहां पर पूरा slip बनाते पास करते बंदा सीधा गया यहां से माल उठा लाया ठीक है और ले जा करके emergency में दे दी जा करके तो यह over the counter हो गया direct over the counter it directly issue goods from inventory to the requester जिसने request की है after the successful completion of an OCE transaction and OCE issued OCE जब हो जाता तो पुरा थोड़ा सा पर्चेशी बना के दे था कि हां यह ले जाओ यह सब चीजे थी report will be produced identifying the requester and the stock item issued फिर एक report बनाई जाती है जिसमें कौन लेने आया था और क्या item दिया गया है वो बना के दिया जाता है that is over the counter clear रहे बाते हैं तो देखो यह सारी चीजे होती बड़वड़ी फर्म में तभी चीजें चलती हम लोग सोचते हैं ना कि एक बड़ा आदमी बिजनेस मैंने वह एक अपने घर पर बैठा साची मैने जो रही है एक एक चीज की लिखा पड़ी है ठीक है अब जब गरवड़ी होती है तो चेक करने वाले एक एक चीज को चेक करता है फिर मिलान करते हैं लोग कहां गड़वड़ी होती उसकी नौकरी खत्रे में आजाओ ना इसा भी हो सकता था स्टॉक रिटर्न डॉकुमेंट रिकॉर्ड आइटम डैटा रिटर्न टूदा इन्वेंट्री जो कई वा यहां से हो गई तो कंप्यूटर में ज्यादा दिखाएगा लेकिन माल क्या होगा कम होगा या कई बार ऐसा होता कुछ यह टूट फूट जाती है है ना सौ सीरप थे पांस टूट गए एक्च्वल कितने है पिचानवे और कंप्यूटर कितना दिखा रहा है सौ तो यह है इ जा दे रहा है इसी को अपनी बातों मन से बना के भी लिख सकते हो इन्वेंटरी अजस्मेंटरी का करेक्शन और स्टॉक रिकॉर्ड या जो रिकॉर्ड है उसका करेक्शन होता है तो ब्रिंग देम इंटू एग्रिमेंट विद दा फाइंडिंग आफ दा एक्च्वल गया हो तूट गया हो कोई गलती हो यह मालों आये थे पचास चड़ गए हो सौ या आये थे कितने सौ चड़े थे नब्बे हैं ना कुछ गलती हो जाती है अमाउंट और नंबर ऑफ दा आइटम तो तो तुम देख रहे हो सारी चीने बड़ी नॉर्मल है लेकिन जब चीज लिखा बड़ी हो ती आँ पर तो वह सारे कहिन आगे लिचाट बन जाते हैं यह फिजिएकल इंवेंट्रि पर्चेसच इनपूर्ट तब फिमpriंट्री पर्चेसच इनपूर्ट डॉकंट रिकॉर्ट अजस्ट्मेंट इंस्ट कौंटिटीश ए menis से पैस्टिक है transfer of items from one warehouse to another कई वर क्या होता है बड़ बड़ गोदाम होते हैं दो तिन तरीकी होते हैं मालो है ना एक गोदाम तुम्हारा सपोर्ज तुम्हारे शहर यहां ज्यादा कमी थी तो एक वेरहाऊस दूसरे वेरहाऊस और इस्टॉक ट्रांसफर रिसीफ अभी रिसीफ आगे कि माल पहुंच गया द इस्टॉक एड़ रिसीविंग पॉइंट कि हमने रिसीफ कर लिया है इंस्पेक्ट करेगा उसे जाचेगा और रिसीफ करेगा स्ट को and move it to the respective warehouse और उसको वहाँ पर move करवा देगा this activity permits you to specify the taxes and charges ठीक है यह बात छोड़ सकते हो यहाँ पर लिखो के मतलब नहीं है हमें किवल इस कि लिए रहे बाते हैं तो यह एक एक लाइन की चीजें हैं ठीक है यहाँ डेफिनेशन यहां से बहुत ज़्याद संभावना है डेफिनेशन यहां तीन नमबर कोश्चन आया और तीन वर्ड लिखे हो कि डिफाइन इस टॉक इसू कानफरमेशन पिक एंड इसू इस टैप से कुश्चन साने की समभावना रहेगी किलियर है तो बस डॉकुमेंट डॉकुमेंट थे यहां साथ यह पढ़ने वाली थी और यह लेक्चर अपना आज का खतम हो जाता है और यह अपना माइड नर्चर एप आगया ठीक है ना तो फिर से कह रहा हूँ बिना रिवीजन का कुछ नहीं होगा यहां जैसे आज हमें जो टॉपिक पढ़ा यहां लेक्चर देखा वहां केवल बात है क्या थी समझने वाली थी और लर्न करने वाली थी और लेंगवेश टफ लगे तो उसको अपनी भ चरुबी बात रिवीजन तो रिवीजन करते रहो पढ़ते रहो आल दा बेस्ट